प्रधानमंत्री को सौंपी गई ईएसी की रिपोर्ट में ये बताया गया है कि 2015 तक हिंदुओं की आबादी में देश में सात दशमलव आठ दो प्रतिशत गिरावट आई, जबकि दूसरे लोगों की आबादी बढ़ी है। ये विषय राजनीतिक मुद्दा भी बनता जा रहा है। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ बीजेपी के प्रवक्ता प्रेम शुक्ला जी हैं। शुक्ला जी, ये आंकड़ा, इसे आप लोग कैसे देखते हैं?
जी। नहीं, स्वाभाविक तौर पर इस देश का विभाजन जो है वह धर्म के आधार पर हुआ था और ऐसे में जो है हिंदुओं की आबादी का घटना और जो बंटवारे के जिम्मेदार थे उस मजहब की आबादी का बढ़ना और कांग्रेस का यह कहना कि हम आबादी के लिहाज से संपत्ति का बंटवारा करेंगे, स्वाभाविक तौर पर यह प्रश्न सामान्य नागरिक के मन में पैदा होता है कि क्या यह आबादी बढ़ाने की नीति किसी सोची समझी रणनीति के तहत है। और बारंबार जो है आबादी के लिहाज से हम संपत्ति बांटेंगे, अनुसूचित जाति जनजाति पिछड़ों का जो आरक्षण है वो बढ़ती आबादी को दे देंगे, इन सारे प्रश्नों पर सामान्य जनों के मन में आशंका होती है।
ठीक है, ये आशंका होती है बहुत सारे लोगों में, जैसा आप बता भी रहे हैं, लेकिन एक जनसंख्या नियंत्रण कानून को लेकर बहुत बहस होती है कि ये आना चाहिए और सबके लिए वो नॉर्म लागू करने चाहिए ताकि ये असंतुलन ना हो, और बाहर से जो लोग अगर अलग तरीके से, अवैध तरीके से आके बस गए हैं, उनके लिए भी कुछ करना चाहिए। पर ये मुद्दे उतना प्रोमिनेंटली दिखते भी नहीं है, बीजेपी के भी एजेंडे में नहीं दिख रहे हैं इस समय।
नहीं, भारतीय जनता पार्टी तो हमेशा से जो है वो जनसंख्या नियंत्रण का जो है समर्थन करती रही है और जो है हर किसी को जो हमारे यहाँ परिवार कल्याण की का जो है सूत्र रहा है इस देश की सरकारों का, हम दो हमारे दो का, इसका विरोध कौन करता है? इसका विरोध करते हैं तथाकथित सेकुलर दल जो शरीयत को संविधान से ऊपर मानते हैं।
नहीं, लेकिन दस साल से सत्ता है, अगर आप लोग समर्थन करते हैं तो आपने लागू नहीं किया इसे,
नहीं नहीं, दस वर्षों में हमने बहुत सारी चीजें की हैं। हमने अनुच्छेद 370 संशोधित किया है, राम मंदिर के निर्माण का मार्ग प्रशस्त किया है, ट्रिपल तलाक खत्म किया है, जीएसटी ले आए हैं। तो निश्चित तौर पर जो है इस देश के विकास के लिए आवश्यक जो निर्णय है उसमें जनसंख्या नियंत्रण भी एक महत्वपूर्ण निर्णय है। इस पर समग्रता समग्रता में विमर्श भी होना चाहिए और इस पर कानून भी बनना चाहिए।
यानी हो सकता है आने वाले दिनों में ऐसा कानून देखें।
नहीं, यह देश के लिए आवश्यक है तो निश्चित तौर पर इस देश के विकास के लिए क्या ये सत्य नहीं है कि बढ़ती आबादी जो है वो अर्थव्यवस्था को चरमराने का कारक बन सकती है? इससे कौन मना कर सकता है? और अगर डेमोग्राफिक डिविडेंड हमको जब तक नहीं मिलता और अगर जो है आबादी का असंतुलन, और जिस देश को जो है ये पूरी दुनिया का पहला देश है जिसका विभाजन धर्म के आधार पर हुआ है, और उसमें से जिन्होंने धर्म के आधार पर विभाजन मांगा, उन्हीं की धर्म, उन्हीं धर्म, धर्मावलंबियों की आबादी का बढ़ना क्या संकेत है?
चलिए विपक्ष की बात कर लेते हैं, वो टाइमिंग पे सवाल उठा रहे हैं। ठीक है, ये आंकड़ा होगा, सही होगा, गलत होगा, या एक विशेषज्ञ कमेटी ने किया है तो सही भी होगा, लेकिन टाइमिंग, इसका जो समय है, चुनाव के समय आना, जैसे प्रियंका गांधी कह रही हैं कि लोगों के मुद्दे पर बात कीजिए, ये कोई मुद्दा नहीं है।
जी जी। ये कैसे मुद्दा नहीं है?
समाजवादी पार्टी के नेता कह रहे हैं कि चुनाव के समय जानबूझकर इस तरह की राजनीति,
ये कैसे मुद्दा नहीं है? आबादी और रोज़गार का कोई लेन देन नहीं है। आबादी और विकास का कोई लेन देन नहीं है। कैसे मुद्दा नहीं है ये? और अगर चुनाव के समय आया है और इस पर अगर लोग जो है जनता को अगर निर्णय लेना है तो ये मुद्दा क्यों नहीं है? विपक्ष जो कहेगा वही मुद्दा होगा। भाई, इस देश की जनता को जन कल्याण के लिए आवश्यक जितने मुद्दे हैं उस पर विमर्श होना चाहिए, वो मुद्दा होगा चुनाव का।
मतलब इस चुनाव में भी हम देखेंगे कि ये जो आया है, चलिए विपक्ष कहता है मुद्दा नहीं, आप कहते हैं मुद्दा है, लेकिन मुद्दा तो बनता है बनाने से। आप लोग इस बात को जोर शोर से, अभी चुनाव अभी बहुत बचा हुआ है, उठाएँगे?
ये तो हमेशा से कहते हैं ना, हमेशा से कहते आए हैं। भाई, हर किसी की आबादी जो है वो समान अनुपात में बढ़े तो इसमें आपत्ति क्या है? अगर जिन्होंने विभाजन किया है और जहाँ धर्म के नाम पर विभाजन हुआ है, वहाँ उन्हीं धर्मावलंबियों का और बहुत सारी सीटों की डेमोग्राफी बदल जाना, बहुत सारे राज्यों की डेमोग्राफी बदल जाना, बहुत सारे राज्यों में बहुसंख्यक हिंदू समाज का अल्पसंख्यक हो जाना, ये मुद्दा ही नहीं है।
तो बीजेपी के प्रवक्ता प्रेम शुक्ला जी से हमने बात की और उन्होंने साफ तौर पर कहा कि ये बहुत बड़ा मुद्दा है। विपक्ष जो टाइमिंग पे सवाल उठा रहा है वो बेतुकी बात है, क्योंकि रिपोर्ट्स अपने समय पर आती हैं और ये मुद्दा है लोगों से जुड़ा हुआ सीधे सीधे, आबादी और रोजगार, ये सारी बातें आपस में एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं। और इनसे मैंने ये भी पूछा कि क्या आने वाले समय में इसके बारे में कानून आएगा, क्योंकि पिछले दस साल में तो आया नहीं। इसके जवाब में इन्होंने कहा कि ये बीजेपी का हमेशा से मुद्दा रहा है और निश्चित रूप से इस पर विचार करके आगे कुछ कदम लिया जा सकता है। तो ऐसी तमाम बातें इन्होंने कही और इन्होंने यही कहा कि ये बहुत बड़ा मुद्दा है और विपक्ष इसे माने या ना माने, लेकिन वो लोगों की जो ज़रूरतें हैं उसकी कहीं ना कहीं उपेक्षा करने वाली ही बात है अगर विपक्ष इसे स्वीकार नहीं करता है तो। Nipun Sehgal, ABP news, Delhi.